नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की। आज दिनांक है 03 august सन 2023, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। श्रावण अधिक मास है, कृष्ण पक्ष है, वर्षा ऋतु है, तिथि आज की द्वितीया है और आज का वार है गुरुवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो धनिष्ठा नक्षत्र सुबह नौ बज के छप्पन मिनट तक है, आगे शतभिषा नक्षत्र आ जाएगा। योग सौभाग्य है सुबह दस बज के सत्रह मिनट तक, आगे शोभन योग है। तो योग की दृष्टि से आज का ये दिन बहुत ही शुभ है, योग कारक है, पूरा पूरा इसका सदुपयोग कीजिए। करण गर है दोपहर बाद चार बज के अट्ठारह मिनट तक, आगे विष्टिकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह पांच बज के तैंतालीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम सात बज के दस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर डेढ़ से तीन बजे के बीच रहेगा, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा क्योंकि इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बजे से लेकर बारह बज के चौवन मिनट के बीच में है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, इन्हें ध्यान से समझिएगा और सूझबूझ से टाल दीजिएगा। ये है सुबह दस बज के बारह मिनट, ग्यारह बज के छह मिनट, फिर दोपहर बाद तीन बज के पैंतीस मिनट और चार बज के उनतीस मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों दक्षिण दिशा में है, तो पहली कोशिश तो यही रहेगी कि दक्षिण दिशा की यात्रा को टाल दें, लेकिन अगर जाना जरूरी है, अनिवार्य यात्रा है तो परिहार करके निकलें। परिहार बहुत सरल है, दक्षिण की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा दही जीरा खाकर पांच कदम पीछे चलिए और अपने हृदय में भगवान श्री राम या अपने अपने इष्ट का ध्यान करें, उनसे प्रार्थना करें कि साथ चलिए। ऐसा करेंगे तो भगवान की कृपा से यात्रा बहुत अच्छी रहेगी, दिशाशूल आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी आज के दिन का सदुपयोग करने का जो समय है वो है सुबह ग्यारह बजे से लेकर दोपहर डेढ़ बजे तक और फिर शाम पांच बज के तीस मिनट से लेकर आठ बज के तीस मिनट तक। ये दोनों कालखंड बाकी पूरे दिन की अपेक्षा ज्यादा शुभ योग कारक है। अच्छे अच्छे एफर्ट्स इसी दौरान करेंगे तो सफलता के चांसेस आपको ज्यादा मिलेंगे। आज की चंद्र राशि दर्शकों कुंभ है, यानी चंद्रमा कुंभ राशि से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों की कोई पुरानी मनोकामना पूरी होने के रास्ते बनेंगे। वहीं वृष राशि वालों को मिलेगी ऑफिस में जबरदस्त एप्रिसिएशन और प्रमोशन के योग बनेंगे। मिथुन राशि वालों को भाग्य देगा नए अवसर जीवन में ऊंचाई प्राप्त करने के। और कर्क राशि वालों को स्वास्थ्य में समस्याओं के साथ साथ आज ध्यान रखना है कि कोई सींग वाले पशुओं से चोट न लग जाए। सिंह राशि वाले अविवाहितों को योग्य रिश्ते मिल सकते हैं और कन्या राशि वालों को पैसे के लेन देन में रखनी है सावधानी। इसकी वजह से कोई बड़ा विवाद आज संभव है तो किसी को उधार ना दें आज। और तुला राशि वालों को अपनी बुद्धि और निर्णय क्षमता से मिलेंगे आगे बढ़ने के नए अवसर।
वृश्चिक राशि वालों को अपमानजनक स्थिति का सामना करना पड़ सकता है, धैर्य बनाए रखें। धनु राशि वाले जो लोग लेखन अध्यापन से जुड़े हैं उनके लिए है शुभ दिन। और मकर राशि वाले अपने कुटुंब से प्राप्त करेंगे अच्छा समर्थन। कुंभ राशि वालों को आज ध्यान रखना है कि कोई उन्हें धोखा ना दे जाए। और मीन राशि वालों को किसी भी तरह की मेटल संबंधित चीजों से दूर रहना, यानी ऐसी चीजों की खरीद फरोख्त से आपको दूर रहना है। कोई व्यापारी भी है तो आज के दिन को अवॉइड करें। तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, जिसके समुचित ज्ञान से आप अपने पूरे दिन को सूझबूझ से मैनेज कर पाएंगे और सही समय का सदुपयोग करके गलत समय यानी जो टालने योग्य समय हमने आपको बताया उसमें कोई बड़ा कदम उठाने से बच जाएंगे। दर्शकों, आप करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर लाकर जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, कभी-कभी शास्त्र के अर्थ को ना समझकर हम भ्रम की स्थिति में आ जाते हैं। जैसे कि क्या गीता जी में कर्म फल का त्याग बताया गया है, और बताया है तो उसकी वास्तविक विधि क्या है? देखिए, कर्म फल का त्याग नहीं किया जाता, कर्म फल का समर्पण किया जाता है। आप जो कुछ भी करें, खाना पीना, उठना सोना, काम धंधा, व्यापार, नौकरी, पढ़ाई लिखाई, कुछ भी, सब कुछ ऐसे मान के करें कि ये सब मैं मेरे गोविंद की प्रसन्नता के लिए, यानी मेरे इष्ट की खुशी के लिए, उनके लिए कर रहा हूं। यहां तक कि साधन भजन में भी अपना कोई हेतु ना रखें, अपना कोई कारण ना रखें, मात्र अपने इष्ट को समर्पण की भावना रहे। इस तरीके से हर कर्म, हर क्रिया अपने आप में एक साधना यानी एक योग में परिवर्तित हो जाएगी और आप बंधन मुक्त अवस्था का अनुभव जीते जी करेंगे। और ये अवस्था का अनुभव करते हुए अपने नियत संसारिक कर्तव्यों का पालन, उनका निर्वाह भी कर सकेंगे। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, मयि सर्वाणि कर्माणि संन्यस्य अध्यात्म चेतसा, विवेक बुद्धि से। इसका अर्थ है कि विवेक बुद्धि से तू संपूर्ण कर्तव्य कर्मों को मेरे अर्पण कर दे। और यत करोषि यत स्नासि यत जुहोषि ददासि यत यत पश्यसि कौन्तेय तत् कुरुष्व मदर्पणम। कि हे कुंती पुत्र, तू जो कुछ करता है, जो कुछ भोजन करता है, जो कुछ यज्ञ करता है और जो कुछ दान देता है और जो कुछ तप करता है, वो सब मेरे अर्पण कर दे। जब ये भाव रहेगा तो फिर आपको कर्म फल का त्याग नहीं करना है, वो कर्म फल का समर्पण होगा, जिससे आपका इस लोक में भी कल्याण होगा और परलोक में भी उच्च गति प्राप्त होगी। तो ये थी आज की ज्ञान चर्चा का सार। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के सरल समाधान कर देते हैं और जिन्हें करके आप असफलता को, अड़चनों को पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिन लोगों का जन्मदिन है, आप लोग आज सुबह नौ बज के तीस मिनट से ग्यारह बज के पंद्रह मिनट के बीच चंदन का इत्र और केसर मिले हुए जल से भगवान शिव जी का अभिषेक करें। वहीं मंदिर में बैठें, कम से कम ग्यारह माला नमः शिवाय।
नमः शिवाय की जप करें। साथ ही आज आप पांच वृक्ष केला, अशोक, आम, आंवला और पीपल किसी मंदिर या पार्क में दोपहर एक बज के पैंतालीस मिनट से दो बज के पैंतालीस मिनट के बीच लगा दें तो आने वाला वर्ष बहुत ही सुंदर बीतेगा, बहुत अनुकूल रहेगा, ईश्वरीय कृपा हमेशा बनी रहेगी। ऐसे दर्शकों, बहुत से लोगों को एक डर सा बना रहता है, हमेशा एक घबराहट बनी रहती है। ये डर, ये बेवजह की घबराहट आगे जाके एंजाइटी, डिप्रेशन, अवसाद, नींद न आना जैसे मानसिक रोगों में परिवर्तित हो जाती है। इस प्रकार की स्थिति हमेशा जन्म पत्रिका में चंद्र ग्रह के पीड़ित होने पर और मंगल सूर्य आदि के निर्बल होने पर बनती है। चंद्रमा मन का कारक है तो मन निर्बल और मंगल सूर्य से सत्व और साहस आता है तो वो निर्बल। ऐसी स्थिति में आपको चाहिए कि आप नित्य शक्ति उपासना करें, यानी किसी योग्य गुरु से आप दीक्षा प्राप्त करें और किसी भी देवी शक्ति स्वरूप की साधना निश्चित रूप से आप रोजाना करें। इसके साथ साथ एक विशेष मंत्र का अगर आप जाप नित्य करने लगते हैं तो इन समस्याओं से, इन मानसिक पीड़ाओं से, अकारण लगने वाले भय से आप मुक्त होते जाएंगे। और किसी भी प्रकार के साथ साथ एक इसका बेनिफिट ये भी है कि किसी प्रकार के टोने टोटके, दृष्टि दोष, नेगेटिविटी आप पर असर बिल्कुल नहीं करेगी। करना सिर्फ ये है आपको कि पहले दिन दो पानी वाले नारियल लेकर शिव मंदिर जाएं, एक शिव जी को भेंट कर दें और एक भगवती के चरणों में इस नारियल को अर्पित कर दें और उनसे इस मंत्र जाप की अनुमति और रक्षा का अमोघ आशीर्वाद मांगें। और नित्य एक माला आप इस विशिष्ट मंत्र की करते रहें और इसका जो बहुत ही सुंदर प्रभाव होगा, जो इसका विराट प्रभाव होगा, उसका अनुभव आप स्वयं करें। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। शूलेन पाहि नो देवी पाहि खड्गेन चांबिके घंटा स्वनेन न पाहि चाप्य जान्हि स्वनेन च। मंत्र फिर से समझिए। शूलेन पाहि नो देवी पाहि खड्गेन चांबिके घंटा स्वनेन न पाहि चाप्य जान्हि स्वनेन च। आप कीजिए, इसका प्रभाव अनुभव कीजिए, अपने जीवन में परिवर्तन देखिए। ऐसे दर्शकों, जिन लोगों को लगता है कि आसपास के लोग उनको बहुत कम वैल्यू देते हैं या अपेक्षित सम्मान उनको कभी नहीं मिलता, या वो लोग जो चाहते हैं कि जिससे भी वो मिले तो सामने वाला उनकी तरफ आकर्षित रहे, प्रभावित रहे, तो दो छोटे-छोटे काम आपको शुरू कर देने चाहिए जिससे आपकी जो इच्छा है, ये मनोकामना है, ये पूरी हो सके। एक तो आप अपने कमरे में, पूजा घर में एक ए फोर साइज का कागज को दीवार पर चिपकाएं जिस पर लाल स्याही से क्लीम लिखा हो। क्लीम बीज यानी आधा के ले, ले पे ई की मात्रा, बड़ी ई की मात्रा और उस पे बिंदु, यानी क्लीम लिखा हो। ये इतनी ऊंचाई पर आपको चिपकाना है कि जब आप बैठकर देखें तो ये आपके आंखों के सामने रहे। अब नित्य 10-15 मिनट इस पर एक टक देखने का अभ्यास करें और इस दौरान मनी मन क्लीम का जाप भी करता रहें।
इसके साथ साथ नित्य तीन माला आपको भगवान श्री कृष्ण के सामने इस विशिष्ट मंत्र की शुरू करनी है। भगवान को मिश्री का भोग लगाएं, देसी घी का दीपक जलता रहे और जो मंत्र जाप करना है वो ध्यान से समझिएगा। मंत्र है कृष्ण कृष्ण महायोगी भक्तानाम अभयंकर गोविंद परमानंद सर्वम में वशम आनय। मंत्र फिर से समझते हैं, कृष्ण कृष्ण महायोगी भक्तानाम अभयंकर गोविंद परमानंद सर्वम में वशम आनय। इस प्रकार से आप तीन माला का जाप कीजिए। कुछ ही हफ्तों के अभ्यास से, साधना से आप देखेंगे कि आप में एक आत्मविश्वास, एक ऑरा डेवलप हो रही है और आपके आसपास लोग स्वतः ही आपकी ओर आकर्षित, प्रभावित होने लगे हैं। आपको उतना सम्मान, उतनी इज्जत मिलने लग गई जो आपकी अपेक्षा थी। जितने दिन जितना जाप आप करते रहेंगे उतनी शक्ति, उतनी ऊर्जा आप में घनीभूत होती रहेगी। तो दर्शकों, ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं, आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका ये हमारे दर्शक विकास यादव जी की। 23 नवंबर 1999 का इनका जन्म है। तीन बज के सोलह मिनट दोपहर पाली में इनका जन्म हुआ है। सरकारी नौकरी के योग हैं क्या, किस क्षेत्र में नौकरी लगेगी? देखिए विकास जी, आपके मीन लग्न है, वृष राशि की जन्म पत्रिका है, उच्च का पंचमेश और पंचम में स्थित राहु की वजह से आप बहुत ही तेज याददाश्त वाले कुशाग्र बुद्धि व्यक्ति हैं और एकादश भाव में उच्च राशि का मंगल है जिस पर शनि की सीधी दृष्टि है, तो आपको पुलिस में या डिफेंस सर्विसेज में उच्च पद मिलेगा। इसमें कोई भी संदेह नहीं कि यदि आप मन लगाकर मेहनत से, ईमानदारी से प्रयास करें तो आप पुलिस में उच्च पद प्राप्त कर सकते हैं। अगले वर्ष अगस्त 2024 से जुलाई 2025 के बीच में आपकी नौकरी अवश्य लग जाएगी। आपको नित्य सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए ताकि आपके इस मार्ग में, आपके इस लक्ष्य प्राप्ति में कोई रुकावट ना आए। तो दर्शकों, ये था आज का पंचांग, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय और अटूट श्रद्धा के साथ करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और आपकी मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। साथ ही एक निवेदन कि श्रावण मास में वृक्षारोपण अधिक से अधिक संख्या में करें और ये जो प्रकृति है आपके सामने भगवती है, इनकी सेवा अवश्य करें। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।